हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Unacademy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Gaurav Sharma और ये जो वीडियो है, अगर आप मेडिकल फील्ड के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि एक दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि MPPSC अब हरकत करना स्टार्ट कर दिया है, तो सिविल वाले बच्चों आप भी ध्यान रखिए, आपका Notification भी किसी समय आपके पास आ सकता है। आज हम लोग किसके बारे में बातचीत कर रहे हैं, MPPSC ने Notification रिलीज किया है मेडिकल जो ऑफिसर्स होते हैं इन मेडिकल ऑफिसर्स की भर्ती के लिए। तो अगर आप मेडिकल फील्ड से संबंधित हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, और अगर नहीं है तो आप अपना टाइम खराब यहाँ पर ना करें, आप अपनी पढ़ी तैयारी को अच्छे से करें। देखो बच्चा, मेडिकल ऑफिसर की Vacancy आई है और इसका जो फॉर्म है ये 18 तारीख बारहवें महीना 2020, मतलब 18 दिसंबर से ढलना स्टार्ट हो जाएंगे और 17 17 जनवरी 2021 इसकी लास्ट डेट है। जब आप लोग Notification को पढ़ेंगे तो Notification में लिखा हुआ है कि 30/1/2021, ये बेटा अगर आप ऑफिस में जाते हो आवेदन को जमा करने के लिए, मतलब आपने अगर किसी दूसरे मोड से किया है या आपने ऑनलाइन आवेदन करके और आप जाना चाहते हैं डॉक्यूमेंट को सबमिट करने के लिए, इसकी डेट है 30/1। ऑनलाइन फॉर्म करने की लास्ट डेट कितनी है, 17/1/2021। फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, 18/12/2020 से। दो Vacancy आई है बेटा, एक आई है मेडिकल ऑफिसर्स की, इसके लिए योग्यता चाहिए एमबीबीएस, आपके पास एमबीबीएस होना कंपलसरी है। साथ में भारतीय चिकित्सा परिषद, जो आपके पास भारतीय चिकित्सा परिषद है, इस भारतीय चिकित्सा परिषद के पास आपकी डिग्री रजिस्टर्ड होना चाहिए। और आफ्टर सिलेक्शन जो राज्य चिकित्सा परिषद है इसके पास भी आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। अगर आप नॉन मेडिकल ऑफिसर के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके लिए जो योग्यता है ये एमएससी चाहिए। एमएससी किसमें बेटा, वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, रसायन शास्त्र, अगर इनमें से किसी में आपने एमएससी की है तो नॉन मेडिकल ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज ग्रुप क्या है बेटा, ये 21 है मिनिमम और मैक्सिमम कितना है, 40 साल है। अदर जो ग्रुप है एससी एसटी विमन, हमारे पास जो पैरामेडिकल स्टाफ्स हैं या मिलिट्री हैं, इन सब लोगों के लिए 5 साल का छूट दिया गया है। 5 ईयर का क्या है, रिलैक्सेशन है। मतलब जिनको रिलैक्सेशन देती है सरकार, एससी एसटी विमन हमारे किसी भी फोर्सेस से संबंधित हैं, आप सबको 5 साल का एक्सपीरियंस है, मतलब आपके लिए मैक्सिमम एज कितनी है, 45 ईयर है। जॉब की परीक्षा अवधि क्या रहेगी बेटा, ये बासठ साल तक आपको जॉब करना है। अगर आप 40 साल की एज में भी सिलेक्ट होते हैं तो बासठ साल को आप बासठ साल तक आपको जॉब पे रखा जाएगा। तो ये Notification किसका है बेटा, मेडिकल ऑफिसर्स का है।
अगर आप मेडिकल फील्ड से संबंधित हैं, अगर आपने एमबीबीएस किया हुआ है या आप नॉन मेडिकल ऑफिसर बनना चाहते हैं, एमएससी आपके पास है, रसायन शास्त्र की बात करते हैं, प्राणी शास्त्र की बात करते हैं और वनस्पति शास्त्र की बात करते हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी देखो, अगर आप इस फील्ड से संबंधित हैं तो अप्लाई जरूर कीजिएगा, क्योंकि MPPSC की वैकेंसीज बहुत टाइम बाद आती हैं, आप सबको पता है। बेसिकली ये 2019 की Vacancy है, 2019 की आई कब है? 2020 के लास्ट में। पेपर कब होगा? 2021 में। एग्जाम की डेट बहुत जल्दी पब्लिश कर देगा आयोग, और जैसे ही एग्जाम की डेट आपको मालूम चलेगी मैं डेफिनेटली आपके सामने एक लेक्चर लेके आपके पास आ जाऊंगा। अब देखो, परेशानी आपको कहां पर आ सकती है कि इसकी तैयारी कैसे करें। बच्चे देखो, तैयारी का एक सिंपल सा तरीका है। आपको क्या करना है, आपका syllabus निकालना है और syllabus को निकालने के बाद प्रॉपर जो एक strategy होती है, मतलब अगर अपन सिविल एग्जाम की तैयारी के यहाँ पर बातचीत करें तो इनका एक प्रॉपर शेड्यूल है कि आप सब्जेक्ट को टाइम बाय टाइम पढ़ते चले जाइए। बेसिकली सिविल के लिए मैं कल एक लेक्चर लेके आऊँगा जिसमें अपन रणनीतिक बातचीत करेंगे। अगर आपको वहाँ से हेल्प मिल सकती है, आप लोग क्या कर सकते हैं, उसका फ़ायदा ले सकते हैं। देखो, बहुत सारी बातें यहाँ पर बोली गई हैं कि कितने बच्चे सेलेक्ट किए जाएंगे, कितने सेलेक्ट नहीं किए जाएंगे। मेरा जो लेक्चर बनाने का ऑब्जेक्टिव यही है कि आपको इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। मेडिकल ऑफिसर्स की Vacancy निकाल दी है, स्टार्ट डेट है 18/12/2020, लास्ट डेट है 17/1/2021 और ऑफिस में जमा करना चाहते हो तो 30/1/2021 है। बेटा ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। मेडिकल ऑफिसर के लिए एमबीबीएस चाहिए, नॉन मेडिकल ऑफिसर्स के लिए एमएससी चाहिए। मैंने आपको सब्जेक्ट बता दी है किस किस में अगर आप आते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें। बेटा एज क्या है, 21 साल मिनिमम, मैक्सिमम क्या है 40 साल, और 5 साल का रिलैक्सेशन है अगर आप एससी, एसटी, ओबीसी या विमेन ग्रुप से आते हैं तो। ये इसकी क्या है सारी सामान्य बातें हैं। और अगर आपको कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, डेफिनेटली मैं आपके लिए क्या करूंगा, एक लेक्चर लेके आऊंगा। सिविल वाले बच्चे आप थोड़ा सा फोकस करिएगा। देखो मेडिकल की Vacancy आ गई है, आयोग ने बोल दिया है कि हम एक्शन मूड में हैं, आपकी Vacancy कभी भी आ सकती है। आपके लिए जो मैंने रणनीति की आपसे बातचीत की थी लास्ट लेक्चर में, तो कल आपको रणनीति मिल जाएगी, एक प्रॉपर strategy आपको मिलेगी। कोशिश करें लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की, कोशिश करें आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं मुझे बताने की, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much for discussion, have a nice time, good day.